Assalamualaikum guys, उमीद है कि आप सब लोग खेरियत से होंगे और ठीक ठाक होंगे The topic of our today's presentation is history of 16 personality factors which is also called 16 PF आज हम एक new test start करने जा रहे हैं, सबसे पहले मैं आपको उसकी history के बारे में बताऊंगी जो है 16 personality factors और इसको हम 16 PF भी कहते हैं in short So let's start सबसे पहले इसका historical background The 16 personality traits were developed by British psychologist Raymond B. Kettle in 1949 for assessment of personality जो 16 personality traits हैं वो British psychologist Raymond B. Kettle ने इसको develop किया था 1949 में personality को assess करने के लिए ठीक है जो questionnaire है इसका 16 personality factor questionnaire जो हम next video में discuss करेंगे वो यूज किया जाता है personality को assess करने के लिए ठीक है वो कैसे जो है वो develop किये ठीक है तो Kettle ने क्या किया कि personality के trait names ठीक है एक dictionary थी जो compiled की थी Gordon Alport ने और Henry Odbert ने 1936 में एक dictionary compile की थी जिसमें तमाम trait names जो थे उस dictionary में मौझूद है और जो psychiatric ये psychological literature में जितने भी personality से related names थे या personality trait names थे उन सब को Kettle ने जो है वो assemble करना start किया इस लिस्ट औफ 4,504 real traits is first reduced to 171 trait names by combining obvious synonyms अब वो जो dictionary थी उसमें total हमारे पास 4,504 trait names से जिसको हम real traits कहते हैं उसको सबसे पहले जो है वो Kettle ने reduce किया 171 traits names के अंदर वो कैसे किया कि उस dictionary में जो 4,504 real traits थे उसी के synonyms मतलब उसमें use किये गए थे ठीक है मतलब अगर एक कोई उसमें trait है तो उससे related ही दूसरे traits भी उस dictionary में मौझूद है तो Kettle ने क्या किया जो trait के synonyms से न उन सब को एक consider करके इस तरहां उन्होंने बहुत सारे ऐसे करके 171 traits में जो है उस dictionary को reduce कर दिया college students were rated their friends on these 171 items and the results were inter correlated and factor analyzed अब जो है वो 171 trait name से उसको जो है वो Kettle ने college students के ओपर जो है वो apply किया उनको rate करने का कहा अब college students को कहा गया कि आप अपने friends के लिए जो है इन 171 traits के ओपर जो है अपने friends के लिए rating दें ठीक है मतलब कि अगर मेरा कोई मुझे कहा जा रहा है ठीक है कि इन 171 traits के ओपर जो है अपने किसी friend के लिए rating करो ठीक है कि उसकी personality traits में जो hè यह वाले traits उसमें कैसे आ रहे हैं ठीक है वो इस category में fall करता है जा उसकी personality जो है इन traits से resemble करती है या नहीं ठीक है तो मैं अपने friend के लिए जो है इन traits के ओपर rating करूंगी कि इन में से कौन-कौन से personality traits मेरे फ्रेंड में मौझूद हैं ठीके उसके बाद जो रिज pagan Sabbath के युद्ध के अपर इंटर किया गया से की टाडिज श् complaining के यूब उन्होंने 171 ट्रेट्स को जो है वो एनलाइस किया था और उसके बाद इनको फिर फर्दर रेडियूस किया गया जो हम आगे पढ़ेंगे भी ठीक है 171 टर्म्स वर रेडियूस्ड तो 36 डैमेंशन काल्ट सर्फेस ट्रेट्स अब फैक्टर एनलेसिस के रिजल्ट में क्या हु है अब सब्सेकुएंट इन्वेस्टिगेशन बाद फैक्टर इनलिसस फाइनली प्रोड्यूस्ट इस्टीन डिस्टिंट फैक्टर्स डैट अकांटेट पूर अल्ड़ वेरियेबल्स फिर उन 36 ट्रेट्स को अगें जो है उसके उपर इन्वेस्टिगेशन की गई फैक्ट इन्वेस्टिगेशन फैक्टर्स जो है वो फाइनली प्रोड्यूस हुए फैक्टर इनलेसिस के तुरू और यह 16 पर्सेनली फैक्टर्स जो एक बंदे की पूरी परस्टिगेशन को डिफाइन करते हैं अकॉर्डिंट तो रेमंड केतल 10 टेटल है ड्रेडिवस्ट परस्ने are stable building blocks of personality अब रेमन केटल ने कहा कि यह जो source traits हैं यह stable होते हैं और हमारी personality का जो है वो building block है cattle's theory asserts that each person contains all of these 16 traits to a certain degree but they might be high in some traits and low in others अब cattle के जो 16 personality theory है वो यह कहती है कि each person जो है वो यह 16 traits contain करता है ठीक है मतलब हर individual में जो है 16 personality traits होते हैं लेकिन difference क्या होता है कि इनका जो level है इनकी degree है in traits की वो vary करती है ठीक है इसी वज़ा से जो है एक बंदे की personality जो है वो दूसरे बंदे की personality से डिफर करती है change होती है ठीक है जो personality psychologist है उन सब का एक ही question के ओपर जो है focus था कि एक individual की personality जो है वो दूसरे individual से different कैसे करती है एक बंदा दूसरे बंदे से different कैसे है ठीक है for example एक same situation है exam की situation है लेकिन एक बंदा जो है उस situation में काम रहता है एक बंदा relaxed है एक बंदा बहुत स्ट्रेस में होता है ठीक है तो किस तरह एक बंदे की personality जो है वो दूसरे बंदे की personality से differ करती है इस चीज को बताने के लिए जो है यह तमाम जो personologist है इस चीज के उपर वर्क करते है ठीक है तो रेमन कैटल ने कहा कि एच इंडिविजूल जो है यह 16 source trade जो है वो contain करता है सिर्फ क्या होता है कि जो इनका level है किसी के अंदर जो है एक source trade जो है वो high होगा तो दूसरे बंदे में वही source trade जो है वो low होगा ठीक है अब यह 16 जो trade है इसकी next video में आपको पूरी जो है detail बताई जाएगी कि यह 16 trades हैं क्या ठीक है इनको define किया जाएगा अगर high होगा तो क्या होता है और अगर low level होता है तो हम क्या interpret करते हैं so that was all about the history of 16 PF trades if you have any question you can ask me in the comment section thank you so much and Allah hafiz